आज का हमारा फर्स्ट वर्ड है कुश्ती। कुश्ती को english में बोलेंगे रेसलिंग। रेसलिंग मतलब कुश्ती। नेक्स्ट है तीरंदाजी। इसे english में आर्चरी कहते हैं। आर्चरी मतलब तीरंदाजी। नेक्स्ट है मुक्केबाजी। तो मुक्केबाजी को english में बोलेंगे बॉक्सिंग। बॉक्सिंग मतलब मुक्केबाजी। नेक्स्ट है गोला फेंक। गोला फेंक को english में बोलेंगे शॉट पुट। शॉट पुट मतलब गोला फेंक। नेक्स्ट है गेंद बल्ले का खेल, जिसे बैट बॉल से खेला जाता है, जिसमें ग्यारह खिलाड़ी खेलते हैं। तो गेंद बल्ले का खेल को english में बोलेंगे क्रिकेट। क्रिकेट मतलब गेंद बल्ले का खेल। नेक्स्ट है भाला फेंक। भाला फेंक को english में बोलेंगे जेवलिन थ्रो। जेवलिन थ्रो मतलब भाला फेंक। नेक्स्ट है चक्का फेंक। चक्का फेंक को english में बोलेंगे डिस्कस थ्रो। डिस्कस थ्रो मतलब चक्का फेंक। नेक्स्ट है निशानेबाजी। तो निशानेबाजी को english में बोलेंगे शूटिंग। शूटिंग मतलब निशानेबाजी। नेक्स्ट है घुड़दौड़। इसे english में हॉर्स रेसिंग कहते हैं। हॉर्स रेसिंग मतलब घुड़दौड़। अगला खेल है शतरंज का खेल। शतरंज के खेल को english में बोलेंगे चेस। चेस मतलब शतरंज का खेल। नेक्स्ट है कंचों का खेल। ये बच्चों का खेल होता है, तो कंचों के खेल को english में बोलेंगे मार्बल्स। मार्बल्स मतलब कंचों का खेल। नेक्स्ट है चौगान का खेल। चौगान के खेल को english में बोलेंगे पोलो। पोलो मतलब चौगान का खेल। नेक्स्ट खेल है ऊंची कूद। ऊंची कूद को english में बोलेंगे हाई जंप। हाई जंप मतलब ऊंची कूद। नेक्स्ट है लंबी कूद। लंबी कूद को english में बोलेंगे लॉन्ग जंप। लॉन्ग जंप मतलब लंबी कूद। नेक्स्ट है फुटबॉल खेल, जिसमें ग्यारह खिलाड़ी खेलते हैं, तो फुटबॉल खेल को english में बोलेंगे फुटबॉल।
नेक्स्ट है भारोत्तोलन। भारोत्तोलन को english में बोलेंगे वेट लिफ्टिंग। वेट लिफ्टिंग मतलब भारोत्तोलन। नेक्स्ट खेल है तलवारबाजी। तो तलवारबाजी को english में बोलेंगे फेंसिंग। फेंसिंग मतलब तलवारबाजी।
नेक्स्ट है ताश का खेल। तो ताश के खेल को english में बोलेंगे पोकर। पोकर मतलब ताश का खेल। नेक्स्ट खेल है बास्केटबॉल का खेल। तो बास्केटबॉल का खेल को english में बोलेंगे बास्केटबॉल। नेक्स्ट है चिड़िया रैकेट का खेल। चिड़िया रैकेट का खेल को english में बोलेंगे बेडमिंटन। बेडमिंटन मतलब चिड़िया रैकेट का खेल। नेक्स्ट है वॉलीबॉल का खेल। वॉलीबॉल का खेल को english में बोलेंगे वॉलीबॉल। नेक्स्ट गेम है लुका छिपी। लुका छिपी को english में बोलेंगे पीकाबो। पीकाबो मतलब लुका छिपी। नेक्स्ट है रस्साकशी। रस्साकशी को english में बोलेंगे tug of war. Tug of war मतलब रस्साकशी। नेक्स्ट गेम है जीरो और क्रॉस वाला गेम। इसे english में बोलेंगे टिक टैक टो वाला गेम। नेक्स्ट है कबड्डी का खेल। कबड्डी का खेल को english में बोलेंगे कबड्डी। नेक्स्ट है हॉकी का खेल। हॉकी का खेल को english में हॉकी कहते हैं। नेक्स्ट है टेनिस का खेल। तो टेनिस का खेल को भी english में टेनिस कहते हैं। नेक्स्ट है मेज टेनिस खेल। मेज टेनिस खेल को english में बोलेंगे टेबल टेनिस। नेक्स्ट है गिल्ली डंडा का खेल। ये भी बच्चों का खेल होता है। तो गिल्ली डंडा का खेल को english में बोलेंगे tip cat game. Tip cat game मतलब गिल्ली डंडा का खेल। नेक्स्ट है कैरम बोर्ड का खेल। ये भी बच्चों का भी खेल होता है और बड़े भी खेलते हैं इसको। कैरम बोर्ड का खेल को english में बोलेंगे कैरम बोर्ड।
नेक्स्ट है स्टापू का खेल। ये भी बच्चों का खेल होता है। तो स्टापू के खेल को english में बोलेंगे हॉपस्कॉच। हॉपस्कॉच मतलब स्टापू का खेल। नेक्स्ट है लूडो का खेल। ये बच्चे भी खेलते हैं और बड़ों का भी खेल होता है। तो लूडो का खेल को english में बोलेंगे लूडो। लूडो मतलब लूडो का खेल।
नेक्स्ट है पंजा लड़ाने का खेल। तो पंजा लड़ाने का खेल को english में बोलेंगे आर्म रेसलिंग। आर्म रेसलिंग मतलब पंजा लड़ाने का खेल।
नेक्स्ट है कुर्सी बदलने का खेल। कुर्सी बदलने का खेल को english में बोलेंगे म्यूजिकल चेयर्स। म्यूजिकल चेयर्स मतलब कुर्सी बदलने का खेल। नेक्स्ट है खो खो का खेल। ये एक इंडियन खेल है और ये बच्चों का खेल होता है। तो खो खो खेल को english में बोलेंगे खो खो गेम।
नेक्स्ट है पिट्ठू गरम का खेल। ये बच्चों का खेल होता है और पिट्ठू गरम का खेल को english में बोलेंगे सेवन स्टोन्स। सेवन स्टोन्स मतलब पिट्ठू गरम का खेल।
नेक्स्ट है गोल्फ का खेल। ये खेल बड़े घास के मैदान में खेला जाता है और गोल्फ का खेल को english में बोलेंगे गोल्फ। गोल्फ मतलब गोल्फ का खेल। नेक्स्ट है रग्बी का खेल। रग्बी के खेल को english में बोलेंगे रग्बी का गेम। नेक्स्ट है तैराकी। तैराकी का खेल को english में बोलेंगे स्विमिंग। स्विमिंग मतलब तैराकी। नेक्स्ट है बंजी जंपिंग। तो बंजी जंपिंग को english में बंजी जंपिंग कहते हैं। नेक्स्ट है डार्ट। डार्ट को english में बोलेंगे डार्ट बोर्ड। नेक्स्ट है चढ़ाई। ये जो आप देख रहे हैं खेल, ये चट्टानों और पहाड़ों पर रस्सी से चढ़ने का गेम है और चढ़ाई को english में बोलेंगे रॉक क्लाइंबिंग। रॉक क्लाइंबिंग मतलब चढ़ाई। नेक्स्ट है कराटे का खेल। ये जापानी खेल होता है और ये हाथों और पैरों से खेला जाता है। तो कराटे का खेल को english में बोलेंगे कराटे। कराटे मतलब कराटों का खेल। नेक्स्ट है जूडो खेल। ये एशिया का फेमस खेल है। जूडो खेल को english में बोलेंगे जूडो। नेक्स्ट है खेल। खेल को english में बोलेंगे ten pin bowling. Ten pin bowling मतलब खेल।
अगर आपको ये video accha lage तो like, subscribe and share कीजिए। Cambo Classes.